Hello everyone, welcome back to Unexplored Literature. आज हम partition Literature की एक शॉर्ट स्टोरी को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है पेशावर एक्सप्रेस। इसे लिखा था कृष्ण चंद्र ने, जहाँ पे बताया गया है कि पेशावर एक्सप्रेस एक ट्रेन जो कि पाकिस्तान से आती है भारत की तरफ, वो कितना वॉयलेंस देखती हुई आती है, कितना वॉयलेंस था, ब्लड शेड था और लोग एक दूसरे से कितनी नफ़रत करते थे। उन सारी नफ़रतों को और पूरे सिचुएशन को बताया गया है इस शॉर्ट स्टोरी के अंदर। बात करें राइटर की तो कृष्ण चंद्र एक Urdu Hindi short story writer और नॉवलिस्ट थे। ये एक बहुत ही प्रोलिफिक राइटर थे जिन्होंने 20 नॉवल और 30 कलेक्शंस लिखे हैं शॉर्ट स्टोरीज़ के, जो कि रेडियो में भी प्ले किए जाते थे उर्दू लैंग्वेज में। इन्होंने बहुत सारे स्क्रीन प्लेज भी लिखे हैं बॉलीवुड मूवीज़ के लिए। तो ये बहुत ही एक जाने माने राइटर रहे हैं हिंदी और उर्दू के। जैसे ही मैं पेशावर रेलवे स्टेशन से बाहर निकली, मैंने चैन की सांस ली। मेरे सारे डिब्बे लोगों से खचाखच भरे हुए थे। हाँ, वो सारे लोग हिंदू थे जो अपनी जान का खतरा पाकर भारत की तरफ जा रहे थे। सारे रेलवे स्टेशन पर बहुत ही कड़ी सुरक्षा थी और हर जो डिब्बा था उसके अंदर दो दो सिपाहियों को तैनात कर दिया गया। वो बलूची सिपाही थे जो हिंदू परिवारों की तरफ हंसते हंसते देख रहे थे। ये परिवार बड़ी दुख भरी निगाहों से अपने घरों को अलविदा बोल रहे थे। जैसे ही हम हसन अब्दल पहुँचे, वहाँ पे बहुत सारे सिख लोग खड़े थे। वो पूंजा साहिब से आए थे और ट्रेन का इंतज़ार कर रहे थे। जैसे ही वो ट्रेन में चढ़े, उन्होंने हिंदू और सिख परिवारों से बातचीत करना शुरू कर दिया। हर डिब्बे में बलूची सिपाही बंदूक ताने खड़े थे। आगे जाकर जब मैं तक्षशिला रेलवे स्टेशन पर रुकी तो मुझे बहुत अचंभा हुआ कि क्यों रोका गया है मुझे यहाँ पर। शायद कुछ और हिंदू परिवार यहाँ पे हमें मिलेंगे, मुझे उनको लेके जाना है। लेकिन फिर अचानक मुझे कुछ ढोलों की आवाज़ सुनाई दी। मैंने देखा कि बहुत सारे मुसलमान लोग मेरी तरफ बढ़ रहे थे। उनके हाथों में हिंदुओं की लाशें थी, 200 लाशें। मुसलमान ट्रेन में चढ़े और उन्होंने बलूची सिपाहियों से बात की कि हर एक डिब्बे में 10 से 15 लाशों को डाल दो और इसको पहुंचा दो हिंदुस्तान में। लेकिन उनकी डिमांडों को जैसे ही पूरा किया गया, उन्होंने एक और शर्त आगे रख दी कि इन लाशों के बदले उन्हें 200 ज़िंदा लोग चाहिए। जैसे ही बलूची सिपाहियों ने 200 ज़िंदा लोगों को उनके हवाले किया, उन्होंने एक एक करके सबको मार गिराया। शीला बहुत ही प्रसिद्ध जगह थी, लेकिन जो ये वाक़या यहाँ पर हो रहा था ये दिल को दहला देने वाला था। मैं चली और रावलपिंडी जाकर रुक गई। कोई शरणार्थी तो नहीं था वहाँ पर, पर कुछ मुस्लिम लड़के आए, उनके पीछे बुरके में कुछ औरतें थीं। वो ट्रेन में चढ़े और जैसे ही हमने झेलम को पार किया, उन्होंने ट्रेन की चेन खींच दी।
वैसे ही वो औरतें चिल्लाने लगी कि हम मुसलमान नहीं हैं, हम हिंदू और सिख हैं। उन नौजवान मुसलमानों ने चिल्लाया कि हाँ, ये हिंदू औरतें हैं, ये सिख औरतें हैं और कोई इनको बचा सकता है तो बचा लो। क्या कोई है जो हमसे लड़ेगा? उन्होंने ये सरेआम ऐलान कर दिया। दो लोग कूदे ट्रेन से, लेकिन बलूची सिपाहियों की राइफल के आगे उनकी क्या चलती, उनको ढेर कर दिया गया। कुछ और लोगों ने उनको सहारा देने की कोशिश की, लेकिन सारी नाकामयाब कोशिशें रहीं। जैसे ही हम लाला मूसा की तरफ बढ़े, वहाँ पर लाशों में से बहुत ही गंदी बदबू आने लगी थी। बलूची सिपाहियों को उन्हें बाहर फेंकना पड़ा। फिर हम वज़ीराबाद पहुँच गए। हाँ, वही जगह है जहाँ पर पूरे भारत के लिए चाकू और छुरियाँ बनती हैं। यहाँ पर हिंदू मुसलमान इकट्ठे होकर सदियों से बैसाखी मनाते आए हैं। ये जो जगह है, यहाँ पर अब लाशें ही लाशें थी। क्या ये नया तरीका था बैसाखी मनाने का? फिर वहाँ पर मैंने कुछ नारे सुने, पाकिस्तान जिंदाबाद। नारे लगाते हुए बहुत सारे मुसलमान लड़के आ रहे थे और उनके पीछे थी नग्न अवस्था में बहुत सारी औरतें जो कि हिंदू और सिख थी। ये औरतें बहुत ही निडर होकर उनके पीछे आ रही थी। उनको कोई शर्म नहीं थी और बहुत ही सीधी होकर चल रही थी वो। बहुत ही देखने लायक मंजर था ये। जैसे ही उन औरतों को बैठाया गया ट्रेन के अंदर, एक बच्चे ने एक बूढ़ी से पूछ ही लिया, आपने कपड़े क्यों नहीं पहने? क्या आप नहा कर आई हैं? बूढ़ी औरत ने अपने आँसू थामते हुए बोला कि हाँ बेटा, आज मेरे ही देश के बेटों ने मुझे नहला दिया है इस पाप से, और जो मेरे कपड़े थे उन पर मेरे सुहाग का खून लग गया था, इसलिए उन्हें निकाल दिया गया। दो जवान लड़कियों ने तो खिड़की से कूद कर ही अपनी जान दे दी, लेकिन मैं नहीं रुकी, क्या ही रुकती। लाहौर पहुँच गए हम। ट्रेन को रोका गया प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। दूसरी ट्रेन जो अमृतसर से आ रही थी, प्लेटफॉर्म नंबर दो पर, जिसमें मुसलमान रेफ्यूजीज भरे हुए थे, वो भी रुक गई। जैसे ही हम अटारी पहुँचे, थोड़ी राहत महसूस हुई, क्योंकि बलूची सिपाहियों की जगह अब डोगरा और सिख गार्ड्स ने ले ली थी। हर डिब्बे में उन्हें तैनात कर दिया गया था और लोग भी थोड़े खुश दिख रहे थे। हर सिख और हिंदू बस यही आकर देख रहा था कि कहीं किसी डिब्बे में कोई मुसलमान तो नहीं छुपा हुआ। तभी एक जाट ने आकर देखा कि चार ब्राह्मण बैठे थे और वो दावा कर रहे थे कि उनको हरिद्वार जाना है। जैसे ही उनसे पूछा गया तो उनके मुंह से कुछ मुसलमानी शब्द निकले जिससे पता लगा कि हाँ ये मुसलमान हैं जो कि छुपे बैठे हैं ब्राह्मण बनकर। उनको मार दिया गया। ऐसे ही मैं चलते चलते एक जंगल की तरफ पहुंची। बहुत सारे हिंदू और सिख उस जंगल में घुस गए। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, पर देखा कि वहाँ पर बहुत सारे मुसलमान परिवार छुपे बैठे थे। एक एक को मारा गया, औरतों को, बच्चों को, मर्दों को। उनकी लाशों को डिब्बों में रख लिया गया ताकि उनको फेंक दिया जाए नदी में। और यही हुआ, मेरे डिब्बों में भर दिए गई लाशें, वही लाशें जो मैंने पाकिस्तान में देखी थी, अब मैं हिंदुस्तान में देख रही थी। जैसे ही लुधियाना पहुँचे, बहुत सारे हिंदू और सिख मुसलमान गांव में गए और उनको लूटा गया अच्छे से। रात का समय था, ट्रेन पहुंची अम्बाला। एक मुसलमान डीसी को बैठाया गया फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट में। उनकी बीवी थी और एक लड़की। लड़की बहुत ही सुंदर थी। बहुत सारे जो गार्ड्स थे उनको तैनात किया गया उनकी सुरक्षा के लिए, लेकिन कौन किसको बख्शने वाला था, उनको मार दिया गया। उनकी बेटी जो एक किताब को लिए बैठी थी, वो किताब भी खून से सन गई। उस किताब का नाम था सोशलिज्म थ्योरी एंड प्रैक्टिस, जिसे लिखा था जॉन स्ट्रेचरी ने। और चलते चलते मैं बम्बई पहुंच गई। मैं एक मृत ट्रेन थी जो सिर्फ लकड़ी और स्टील से बनी थी। कोई जान नहीं थी मेरे अंदर, ना ही कोई जज्बात। मुझे इस विभाजन की लाशों को नहीं ढोना था, मुझे इस खून को नहीं देखना था, मुझे कुछ बड़ा करना था, मुझे अपने देश की तरक्की में काम आना था, मुझे उन लोगों को, किसानों को अपने अंदर लेके जाना था, उनको मदद करना था उनकी फसलों को उगाने में, उनकी फसलों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में, जहाँ पर वो हिंदू मुसलमान ना होकर एक मानव हूँ, एक वर्कर हूँ। मुझे ये सब करना था, मुझे इस विभाजन को नहीं देखना था, ना ही इनकी लाशों को। तो ये था इस कहानी के बारे में। आई होप आपको ये सब समझ आया होगा। फिर भी कोई क्वेश्चन या फिर क्वेरी है उसे आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Don't forget to subscribe the channel, like the video and share it with your classmates. और बेल आइकन को भी आप प्रेस कर सकते हैं so that you won't miss any notification from the channel. So meet you in the next video. Till then, take care, stay happy and healthy.